दोस्तों, यूनाइटेड नेशन में जिस तरह से भारत की परमानेंट सीट को लेकर फ्रांस, ब्रिटेन और अमेरिका की तरफ से समर्थन दिया गया है, अब सबकी नजर चीन और रूस के ऊपर टिकी हुई है। इसी बीच भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर की सीक्रेट मुलाकात रूस के विदेश मंत्री सर्जेव लेवरोव से होती है, जिसकी तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह मुलाकात कई मायनों में बेहद ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के ही दिन भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर का यूनाइटेड नेशन में संबोधन होने वाला है और भारतीय विदेश मंत्री के भाषण पर दुनिया भर की नजरें होने वाली है, जिसमें देखना होगा कि इजरायल फिलिस्तीन युद्ध, साथ ही रूस और यूक्रेन के युद्ध पर भारत के विदेश मंत्री क्या बोलते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान को क्या जवाब भारतीय विदेश मंत्री देते हैं, इस पर भी सभी की निगाहें होगी, क्योंकि कल शहबाज शरीफ ने यूनाइटेड नेशन में अपना भाषण दिया था, जिसमें उन्होंने कश्मीर का मुद्दा उठाते हुए 370 को वापस से बहाल करने की बात कही। इस बार कश्मीर मुद्दे को लेकर पाकिस्तान को किसी भी देश का साथ नहीं मिला। हर बार तुर्की उसके पक्ष में बोलता आया है, लेकिन इस बार तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन ने भी कश्मीर को लेकर एक भी शब्द नहीं बोला। ऐसे में कश्मीर, बुरहान वानी और 370 को लेकर दिए गए शहबाज शरीफ के बयान पर भारतीय विदेश मंत्री क्या बोलते हैं, ये देखना होगा। हालाँकि शहबाज शरीफ के बयान पर भारतीय राजनयिक भाविका मंगल नंदन ने यूएनजीए में राइट ऑफ रिप्लाई के दौरान पाकिस्तानी पीएम के भाषण को मजाक बताया, साथ ही पाकिस्तान को आतंकवाद की फैक्ट्री बताया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने आतंकवाद का इस्तेमाल जम्मू कश्मीर के चुनाव को प्रभावित करने के लिए किया है। उन्होंने कहा, अफसोस के साथ आज ये असेंबली एक मजाक का गवाह बनी है। सेना की ओर से चलाया जाने वाला एक देश जिसकी प्रतिष्ठा आतंकवाद, ड्रग्स के व्यापार और अंतर्राष्ट्रीय अपराध के लिए है, उसके पास दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र पर हमले का दुस्साहस है। उन्होंने आगे कहा, लंबे समय से दुनिया जानती है कि पाकिस्तान ने सीमा पार आतंकवाद का इस्तेमाल अपने पड़ोसियों के खिलाफ किया है। इसने हमारी संसद, हमारी आर्थिक राजधानी मुंबई, मार्केट और तीर्थ यात्रा के रास्तों पर हमले किए हैं। लिस्ट बहुत लंबी है। वही बात करें भारतीय विदेश मंत्री के अपने संबोधन से पहले रूस के विदेश मंत्री से मुलाकात के बारे में, तो इसमें किन मुद्दों को लेकर बातचीत हुई है इसे गोपनीय रखा गया है, इसीलिए इसे सीक्रेट मीटिंग करार दिया जा रहा है। हालाँकि रूस की तरफ से जो खबरें आ रही है उसके मुताबिक ब्रिक्स को लेकर इसमें बातचीत हुई है। साथ ही भारतीय प्रधानमंत्री की मुलाकात जो यूक्रेन के राष्ट्रपति से हुई थी उसके ऊपर भी चर्चा हुई है और दोनों देशों के बीच में किस तरह से शांति लाई जाए इस मुद्दे पर दोनों देशों के विदेश मंत्रियों ने बात की है। हालाँकि इस मीटिंग से ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है कि भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर के बयान के बाद रूस के विदेश मंत्री का भी यूनाइटेड नेशन के अंदर संबोधन होने वाला है। ऐसे में भारत उम्मीद कर रहा है कि रूस भारत की स्थायी सदस्यता का तो समर्थन करे ही, साथ ही चीन को भी किसी तरह से इसमें मनाने के लिए कामयाब हो। वहीं अभी तक यूनाइटेड नेशन के अंदर कई बड़े देशों ने भारत की परमानेंट सीट का समर्थन किया, जिसमें फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रोन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर और अमेरिका ने अपना सपोर्ट किया। इसके अलावा भूटान की तरफ से भी ये कहा गया कि भारत को यूनाइटेड नेशन के अंदर परमानेंट सदस्यता मिलनी चाहिए और ये बात भूटान के प्रधानमंत्री ने कही है।
आप इसका भी आर्टिकल देख सकते हैं। इसके अलावा पुर्तगाल ने भी भारत का सपोर्ट किया है, आप इसका भी आर्टिकल अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इतने सारे आर्टिकल मैं आप लोगों को इसीलिए दिखाता हूं क्योंकि यूनाइटेड नेशन को लेकर काफी सारी फेक न्यूज यूट्यूब पर चल रही है, इसीलिए आप आर्टिकल और रेफरेंस को देख के ही न्यूज पर यकीन किया करिए। साथ ही आर्टिकल के नीचे डेट भी होती है, आप उसे भी देखा करें। साथ ही अगर आपको न्यूज पर डाउट है और फेक लगती है तो आप आर्टिकल की हेडिंग को गूगल पर पेस्ट करके उसे सर्च करेंगे तो आर्टिकल आपके पास खुलकर आ जाएगा। आप वहां से भी न्यूज वेरीफाई कर सकते हैं। ये बेहद जरूरी है जिस तरह से फेक न्यूज चल रही है यूट्यूब पर, उससे बचने के लिए। हालांकि दोस्तों, जिस तरह से बड़े-बड़े देशों की तरफ से भारत की परमानेंट सीट की वकालत की जा रही है और पूरी दुनिया एक साथ यूनाइटेड नेशन के अंदर चेंज की मांग कर रही है, इसको देखते हुए यूनाइटेड नेशन के चीफ की तरफ से भी UN के अंदर इमीडिएट चेंज की मांग की गई है। कल यानी कि 27 सितंबर को भारतीय विदेश मंत्री यूएन चीफ और UN प्रेसिडेंट दोनों से मुलाकात करते हैं और UN के अंदर चेंजेस की मांग करते हैं। इसके बाद यूएन चीफ की तरफ से यह स्टेटमेंट सामने आया। वहीं उन्होंने कहा, भारत एक ताकतवर देश है और उसे UN में परमानेंट सीट मिलनी ही चाहिए। इससे पहले एक्स unsc चीफ की तरफ से भी भारत की परमानेंट सदस्यता की वकालत की गई है। साफ है कि जिस तरह से आपने देखा कि इस समय कितना ज्यादा सपोर्ट भारत को यूनाइटेड नेशन के अंदर परमानेंट सीट को लेकर मिल रहा है, इससे पहले इतना सपोर्ट नहीं देखा गया था। दुनिया का हर बड़ा लीडर यूनाइटेड नेशन के मंच पर खड़ा होकर यूनाइटेड नेशन के अंदर चेंज की मांग कर रहा है, साथ ही भारत की परमानेंट सीट की वकालत कर रहा है। अब ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि किस तरह से भारतीय विदेश मंत्री UN के अंदर आज बोलते हैं, साथ ही उसके बाद रूस और चीन की तरफ से क्या UN के अंदर बोला जाता है। इस पूरे मैटर के ऊपर कोई भी खबर निकलकर सामने आएगी, हम वीडियो लेकर आपके पास जरूर हाजिर हो जाएंगे। रेफरेंस के साथ ऑथेंटिक डिफेंस और वर्ल्ड अफेयर से जुड़ी ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे हमारी डेली ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।